स्वागत है। आज हम वित्तीय व्यवहार की रोमांचक दुनिया में प्रवेश कर रहे हैं, Jason Zweig की लोकप्रिय पुस्तक Your Money and Your Brain के साथ। इस पुस्तक में ज़्वेग समझाते हैं कि हमारे मस्तिष्क कैसे पैसे से जुड़े निर्णयों पर प्रतिक्रिया करता है और क्यों हम निवेश करते समय अक्सर तर्कहीन फैसले लेते हैं। आइए जानें कि कैसे हम इन प्रतिक्रियाओं को बेहतर ढंग से समझकर अपनी वित्तीय निर्णय लेने की क्षमता में सुधार कर सकते हैं। अध्याय एक, मूल विचार हम जैसा कार्य करते हैं, वैसा क्यों करते हैं। ज़्वेग की शुरुआत इस विचार से होती है कि अधिकांश वित्तीय गलतियां हमारे मस्तिष्क के विकासवादी विकास से उत्पन्न होती हैं। हमारे पूर्वजों को जीवित रहने के लिए त्वरित प्रतिक्रियाओं की आवश्यकता थी, लेकिन निवेश की जटिल दुनिया में ये प्रवृत्तियां उल्टा असर डाल सकती हैं। मुख्य बिंदु हमारा मस्तिष्क पैसे पर भावनात्मक प्रतिक्रिया देता है, इसे एक भौतिक वस्तु या यहाँ तक कि एक खतरे के रूप में मानता है। इससे हम आवेगपूर्ण कार्य कर सकते हैं, जिससे हम उच्च कीमत पर खरीदारी और कम कीमत पर बेचने का फैसला करते हैं। उदाहरण, जब हम देखते हैं कि शेयर बाजार तेजी से ऊपर जा रहा है, तो हमारा मस्तिष्क उत्तेजना और अवसर खोने के डर की भावना उत्पन्न करता है, जो हमें बिना किसी विश्लेषण के आवेगपूर्वक निवेश करने के लिए प्रेरित करता है। अध्याय दो, डर और लालच, मस्तिष्क के मुख्य चालक। ज़्वेग इस अध्याय में डर और लालच पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जो वित्तीय निर्णय लेने में सबसे प्रभावशाली भावनाएं हैं। अध्याय दो, डर और लालच, मस्तिष्क के मुख्य चालक। Jason Zweig बताते हैं कि डर और लालच हमारे मस्तिष्क के दो सबसे बड़े चालक हैं, जो अक्सर हमारे वित्तीय निर्णयों को प्रभावित करते हैं। निवेश करते समय हम अपने विकासवादी पूर्वजों की त्वरित उत्तरजीविता प्रतिक्रियाओं पर निर्भर रहते हैं, जिससे हम तर्कहीन निर्णय लेते हैं। मुख्य बिंदु एक, डर। जब बाजार नीचे जाता है या अस्थिरता दिखाता है, तो हमारा मस्तिष्क खतरे की प्रतिक्रिया में डर उत्पन्न करता है। यह हमें डराता है कि हम अपनी संपत्ति खो सकते हैं। नतीजतन हम जल्दबाजी में अपने निवेश बेच देते हैं, भले ही यह निर्णय लंबी अवधि में गलत साबित हो सकता है। दो, लालच। जब बाजार बढ़ता है और निवेश लाभदायक दिखता है, हमारा मस्तिष्क हमें लालच की भावना से भर देता है। हमें विश्वास हो जाता है कि लाभ कमाना जारी रहेगा और हम अधिक से अधिक निवेश करने के लिए प्रेरित होते हैं, भले ही जोखिम बढ़ जाए।
उदाहरण। डर का उदाहरण, जब 2008 का वित्तीय संकट आया तो बहुत से निवेशकों ने अपने स्टॉक्स को बेच दिया क्योंकि वे डर गए थे कि बाजार और नीचे जाएगा। हालाँकि बाजार धीरे-धीरे पुनः ऊंचाई पर लौट आया और जिन्होंने अपने स्टॉक्स बेचे थे उन्होंने बाद के लाभ खो दिए। लालच का उदाहरण, डॉट कॉम बबल के दौरान कई निवेशक बिना सही जानकारी के सिर्फ इसलिए तकनीकी स्टॉक्स में निवेश कर रहे थे क्योंकि उन्हें लग रहा था कि वे अमीर बन सकते हैं। जब बबल फटा, तब तक कई निवेशकों ने बड़ी रकम खो दी। निष्कर्ष। ज़्वेग इस अध्याय में जोर देते हैं कि निवेश के दौरान भावनाओं को नियंत्रित करना बेहद जरूरी है। डर और लालच हमारे मस्तिष्क में स्वाभाविक रूप से आते हैं, लेकिन हमें अपने निर्णय तर्कसंगत डेटा और दीर्घकालिक दृष्टिकोण पर आधारित करने चाहिए, न कि भावनाओं पर।